कोलकाता की डॉक्टर बिटिया के साथ जो हुआ उसे लेकर के देश उस सदमे में हैं लेकर एक सच ये भी है कि कोलकाता की उस बिटिया को डॉक्टर बिटिया को डायरी लिखने की आदत थी जिसका एक पन्ना गायब है नमस्कार रिपब्लिक भारत के डिजिनल प्रेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत स्वागत है आपके साथ मैं हो मिनाप श्री दिगत तो डॉक्टर बिटिया जिसे डाइरी लिखने की आदत थी उसने डाइरी उस दिन भी लिखी थी जिस दिन उसके साथ ये पूरी दुरगटना घटी थी उसकी फोटो खीच करके उसने अपने माता पिता को भेजी थी वाट्सअप की गई थी फोन पे भेजी गई थी लेकिन इस सब के बीच जब अब CBI के हाथ वो डाइरी लग चुकी है तो उसका वो पन्ना गायब है जिसकी फोटो उसके दौरा अपने माता पिता को भेजी गई थी और इसके बारे में जानकारी खुद दी गई है पीड़ता के जो पिता है उनके दौरा CBI को कि मेरी बेटी ने पूरे केस को क्योंकि अब CBI ने टेक ओवर कर लिया है CBI ने कहा है कि चार दिन से तो हम पूछताच कर ही रहे हैं जो पूर प्रिंस्पल है संदीब गोश्ट लेकिन उसकी तरफ से कई ऐसे सच है जो चिपाय जा रहे हैं यहां तक दावा किया जा रहा है कि जो फोन डीटे उनके द्वारा किये गए थे इसी के साथ जो मुख्य आरोपी जिससे बनाया गया है उसका नाम है संजय रॉय अब संजय रॉय कौन है इसके बारे में भी जानकारी जुटाई जा रहे है क्योंकि यहां पर CBI की एक अधिकारी के द्वारा यह कहा गया है यह बताया गया है क इस पूरे मामले को सिर्फ एक व्यक्ति के द्वारा घटना को अंजाम नहीं दिया गया है यानि कई ऐसे मुख्यकरदार है जो अभी भी इस पूरे केस में नदारत नजर आ रहे हैं और CBI उन्हीं का पीछा करते करते चार दिन से पुछताच संदीब घोश से कर रही है करके अब जवाब जाने बेहत जरूरी हो गए है क्या खिरकार उस रात हुआ क्या था यह उतना ही सच है जो उनके पिता के द्वारा कहा गया है पीड़ता के बेटी ने जो पन्ने की फोटो भेजी थी वो गाया पे और इसी कस्तुराग जैसे ही CBI को मिलता है CBI दस्तक देत अब उसके विहाब पर भी यह कोशिच की जा रही CBI की तरफ से कि आखिरकार वो डायरी का पन्ना गया कहा और अगर एक पन्ना गया है इसका सीधा सीधा मतलब है कि कई और ऐसे पन्ने हैं जिनने फाड़ा गया डायरी से जिनने गायब किया गया क्योंकि इसी के साथ यह ख है पर बॉड़ी मिली थी शायद उस जगह हत्या हुई ही नहीं थी हत्या किसे और जगह हुई है और उसके बाद शब को वहां पर लाकर खर रख दिया गया है अभी पूरे मामले में जाच हो रही है लिकिन जैसे जैसे सीधा आगे बढ़ते जा रही है कई ऐसे सच है जो द सच है रोय का कि जो कुछ किया उसने किया सीवी आई को अभी विश्राख है कि ये घटना किसे एक व्यक्ति के द्वारा नहीं की गई है लेकिन उस पन्ने का क्या जो डाइरी से गायब हो गया सवाल सुलकता हुआ ये भी कि क्या और और गायब कर पीछे की वज़ा क्या थी सब सच CBI सामने लेकर ख्याइज एसी तमाम जानकारी के लिए देखते रहे है रेपॉब्लिक भार का दिश्टा प्लेफॉप लाम ये साथित मैं नमस्कारी